हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? प्यारे साथियों, मैं विवेक आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Bihar Exams Wallah पर। तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत बढ़िया चल रही होगी, है ना? हाँ, सारी चीज़ें बढ़िया ही चल रही होंगी, कोई दिक्कत समस्या नहीं है। तो प्यारे साथियों, आज का जो सेशन है अपना वो भारतीय इतिहास का रहेगा और इस सेशन में मैं आपको ये कह लीजिए कि इस सेशन में आपको हर एक उस पहलू के बारे में बताऊंगा जिसकी आपको आवश्यकता है। तो आप लोग प्लीज़ अपना नोटबुक पेन लेकर बैठिएगा, जो भी तथ्य आपको इंपॉर्टेंट लगे आप उस तथ्य को नोट कीजिए, कॉपी में अपने नोट्स बनाइए और टॉपिक वाइज हम चीज़ों को लेकर चलेंगे, चैप्टर वाइज चीज़ों को लेकर चलेंगे ताकि आपको कोई भी दिक्कत समस्या ना हो। ठीक है, चलिए तो आइए शुरू करते हैं। चलो तो याद रखिएगा, आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं भारतीय इतिहास। ठीक है, भारतीय इतिहास, और ये सभी एग्जाम्स के लिए मेरे भाई, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो सभी एग्जाम्स के लिए रहेगा, कोई भी दिक्कत समस्या नहीं। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले बात करें हम लोग यहाँ पे भारतीय इतिहास के बारे में। भारतीय इतिहास, Indian history, ठीक है, भारतीय इतिहास। हालांकि आप लोगों ने history तो कई बार पढ़ी होगी, कई बार आप लोगों ने भारतीय इतिहास पढ़ा होगा और आज फिर से नए तरीके से पढ़ रहे हो तो कोई दिक्कत समस्या नहीं। बिल्कुल बेसिक से हम लोग स्टार्ट करेंगे और बेसिक से एक अच्छे लेवल पे हम लोग इसको लेके चलेंगे। ठीक है, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। देखिए, अगर मैं बात करूं यहां पे इतिहास के बारे में मेरे भाई, किसके बारे में? इतिहास के बारे में। और मैं ऐसा लिखूंगा जैसे आप नोट्स भी अपने बना सको। ठीक है, इतिहास। तो इतिहास क्या होता है मेरे भाई, है ना, क्या होता है इतिहास? तो आप कहेंगे सर कि अतीत, अतीत की घटनाओं, अतीत की घटनाओं की क्रमबद्ध, याद रखिएगा, या फिर आप ऐसे लिख सकते हो अतीत की घटनाओं की जानकारी, अतीत की घटनाओं की जानकारी क्या कहलाता है? इतिहास कहलाता है। ठीक है, भूतपूर्व में कोई ऐसी घटना घटित हुई हो, ठीक है, भूतपूर्व में कोई ऐसी घटना घटित की घटित हुई हो जिससे कुछ सीखने को मिला, वो इतिहास कहलाता है। सीधी सीधी बात है, सीधी डेफिनेशन आप लिख सकते हो। या आप ये भी लिख सकते हो कि जो, जो निश्चय हुआ हो, जो निश्चित हुआ हो, निश्चित हुआ हो, ठीक है, वो क्या कहलाएगा आपका? वो आपका इतिहास कहलाएगा, वो आपका history कहलाएगा। क्लियर है यहाँ पे? बहुत सही। देखो जैसे एक प्रेजेंट का एग्जाम्पल लेके चलते हैं हम लोग यहाँ पे। जैसे हम लोग बात करें मेरे प्यारे साथियों, मुझे लगा आ, देखो जिन लोगों ने आ, जिन लोगों को बेसिक सीखना है तो वो लोग बेसिक सीख सकते हैं, है ना। जिन लोगों को बेसिक सीखना है तो बिल्कुल बेसिक से आप ये सोचो कि बिल्कुल शून्य हो आप, है ना। आज पहली बार आप जीवन में इतिहास पढ़ने जा रहे हो, बिल्कुल शून्य हो, और फिर वहां से चीजों को हम लोग क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे, ठीक है, याद रखिएगा। जैसे अगर मान के चलिए मैं एक बात कहता हूं आपसे कि मेरे भाई, जैसे आपने देखा होगा कि क्रिकेट में सूर्य कुमार यादव ने अच्छी बैटिंग करते हुए उन्होंने शतक लगाया था, तो history क्रिएट हो गई। जैसे केकेआर के प्लेयर है रिंकू सिंह, उन्होंने लास्ट ओवर में पांच छक्के लगा के history क्रिएट की थी, तो वो history बन गई, है ना। इस चीज को भी याद रखिएगा। तो इसी तरीके से अतीत की घटनाओं को ही हम लोग क्या कहते हैं, इतिहास कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है। देखिए अब बात करें हम लोग यहां पे कि मेरे भाई history, history तो मेरे भाई याद रखिएगा एक बुक थी, बुक, उस बुक का क्या नाम था, हिस्टोरिका। हिस्टोरिका एक बुक थी जिसका नाम था हिस्टोरिका, और इसके लेखक याद रखिएगा, इसके लेखक कौन थे, इसके लेखक थे हेरोडोटस, हेरोडोटस, ठीक है। इसके लेखक कौन थे, हेरोडोटस थे। तो मेरे भाई सबसे पहले याद रखिएगा, सबसे पहले हेरोडोटस ने, सबसे पहले हेरोडोटस ने अपनी बुक, अपनी बुक हिस्टोरिका में history शब्द का प्रयोग किया, history शब्द का प्रयोग किया। याद रखिएगा कि सबसे पहले हेरोडोटस ने अपनी पुस्तिका हिस्टोरिका में history शब्द का प्रयोग किया, इसीलिए हेरोडोटस को क्या कहते हैं, भारतीय, या आप कह सकते हो कि इतिहास का पिता, इतिहास का जनक, इतिहास का जनक, क्या कह सकते हो, इतिहास का जनक। क्लियर हुई बात? तो इतिहास का मतलब क्या होता है कि मेरे भाई अतीत की जो भी घटनाएं घटित हुई हैं, जिससे हम चीजों को सीखते हैं, जानते हैं, पहचानते हैं, उसको हम लोग इतिहास कहते हैं। सीधी सीधी बात है। और इतिहास शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई, तो मैंने अभी आपको बताया कि इतिहास शब्द की उत्पत्ति हुई है हेरोडोटस की एक बुक थी जिसका नाम था हिस्टोरिका, उसी में सबसे पहले इस history शब्द का प्रयोग किया गया था, इसीलिए हेरोडोटस को क्या कहते हैं, इतिहास का जनक कहते हैं, या इतिहास का इसको हम लोग पिता कहते हैं। तो एक बार फटाफट इसको नोट डाउन कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से।
ठीक है भाई, याद रखिएगा। चलिए बात करें हम लोग यहाँ पे प्यारे साथियों, थोड़ा सा सुविधा अनुसार बात करते हैं यहाँ पे हम लोग। यहाँ पे अगर हम लोग भारतीय इतिहास की बात करें, किसकी बात करें? भारतीय इतिहास की। अगर हम लोग यहाँ पे भारतीय इतिहास की बात करते हैं तो मेरे भाई याद रखिएगा, Indian history की अगर हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे भारतीय इतिहास की बात करते हैं तो भारतीय इतिहास तीन भागों में डिवाइड है। ठीक है, भारतीय इतिहास तीन भागों में डिवाइड है। अगर मैं भाग एक की बात करता हूं तो याद रखिएगा आपका प्राचीन भारत आता है, प्राचीन इतिहास जिसको हम लोग ancient history बोलते हैं, प्राचीन इतिहास जिसको हम लोग ancient history बोलते हैं। सेकंड में आपके सामने आता है यहाँ पे मध्यकालीन इतिहास, मध्यकालीन, मध्यकालीन इतिहास जिसको हम लोग medieval history बोलते हैं। और याद रखिएगा थर्ड में आपके सामने यहां पर आता है आधुनिक इतिहास जिसको हम लोग modern history बोलते हैं, आधुनिक, आधुनिक इतिहास जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? modern history बोलते हैं। ठीक है, तो ए में प्राचीन इतिहास, बी में मध्यकालीन इतिहास, सी में आपका आधुनिक इतिहास। इतिहास हम तीन भागों में पढ़ेंगे। ठीक है, पहला हम लोग पढ़ेंगे ancient history, then medieval history, उसके बाद हम लोग आधुनिक भारत की तरफ बढ़ेंगे। क्लियर है यहाँ पे? चलिए अगर मैं बात करूं ancient history में, तो ancient history में हम लोग कहां से पढ़ना शुरू करते हैं मेरे भाई? तो याद रखिएगा ancient history के कुछ टॉपिक हैं जो मैं आपको करा दूंगा, डोंट वरी, उसकी टेंशन मत लीजिएगा। ठीक है, सारे के सारे टॉपिक हो जाएंगे, है ना। टॉपिक की बिल्कुल भी समस्या मत लीजिएगा कि सर ये टॉपिक नहीं हुआ, आपके टॉपिक सारे हो जाएंगे, इसकी आप बिल्कुल परवाह मत कीजिएगा। ठीक है, हाँ, बाकी आप लोग कॉपी पेन निकाल के और चीजों को लिखते रहिए। देखिए जितना लिखेंगे उतना आपके लिए बेनिफिट रहेगा। ठीक है, इस चीज को आप लोग याद रखिएगा। ठीक है मेरे भाई, चलिए नंबर फर्स्ट में अगर मैं बात करूं यहां पे, तो नंबर फर्स्ट में हम लोग पढ़ेंगे कि प्राचीन इतिहास की जानकारी, की जानकारी। सबसे पहले हम लोग यहां पे प्राचीन इतिहास की जानकारी पढ़ेंगे। ठीक है, याद रखिएगा। सेकंड में हम लोग यहां पे पढ़ेंगे मेरे भाई, याद रखिएगा, पाषाण काल, जिसे हम लोग स्टोन एज बोलते हैं, पाषाण काल पढ़ेंगे हम लोग यहां पे। तीसरे नंबर पे हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे यहां पे sindhu घाटी सभ्यता, याद रखिएगा sindhu घाटी सभ्यता।
चौथे नंबर पे हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे वैदिक सभ्यता, वैदिक सभ्यता। वहीं हम लोग पांचवें नंबर पे यहाँ पे पढ़ेंगे, याद रखिएगा, जैन धर्म और बौद्ध धर्म, जैन धर्म और बौद्ध धर्म, ये दोनों ही टॉपिक मैं आपको कराऊंगा और पूरा डिटेल से कराऊंगा, ठीक है। ये जो सिलेबस मैं आपको लिखा रहा हूं, इस सिलेबस को आप लिख लीजिएगा, क्योंकि पूरा डिटेल से मैं ऐसे ही आपको कराने वाला हूं क्रम वाइज, ठीक है, ताकि आपको कोई भी दिक्कत समस्या ना हो, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। छठे में हम लोग पढ़ेंगे मगध साम्राज्य, मगध, मगध के बारे में पूरा पढ़ेंगे, ठीक है। और मगध के साथ साथ हम लोग यहाँ पे मौर्य साम्राज्य भी पढ़ेंगे, मौर्य साम्राज्य, मौर्य साम्राज्य, ठीक है। इसके बाद सातवें नंबर पे हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे गुप्त साम्राज्य, यानी गुप्त वंश, गुप्त वंश पढ़ेंगे, ठीक है। गुप्त वंश के बाद सात नंबर हो गए, आठवां मैं यहाँ पे लिख देता हूं मेरे भाई, ठीक है, याद रखिएगा, प्राचीन भारत में ही। आठवें नंबर पे हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे वर्धन वंश, वर्धन वंश। क्या पढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे? वर्धन वंश पढ़ेंगे, याद रखिएगा अच्छी तरीके से, वर्धन वंश पढ़ेंगे। आठवें नंबर पे हम लोग यहाँ पे वर्धन वंश पढ़ेंगे। और जो नौवां चैप्टर आपका होगा यहाँ पे, भारत में विदेशी आक्रमण, विदेशी आक्रमण, भारत में विदेशी आक्रमण, क्लियर है। तो ये नौ चैप्टर मैं आपको पढ़ाऊंगा प्राचीन भारत में, ठीक है, नौ चैप्टर, जिसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए क्या रहेगा, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, मगध साम्राज्य, मौर्य साम्राज्य, गुप्त वंश, वैदिक सभ्यता, ये सभी की सभी क्या रहेंगे, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए, ठीक है। ये नौ चैप्टर हैं, ठीक है, याद रखिएगा अच्छी तरीके से। और लास्ट में जब अंतिम चैप्टर में आपको कराऊंगा यहाँ पे ancient history में, तो याद रखिएगा जो आपका दसवां चैप्टर होगा मेरे भाई, यहीं पे लिख देता हूं इसको मैं, जो आपका दसवां चैप्टर होगा वो होगा विविध। विविध का मतलब होता है मिसलेनियस, ठीक है, विविध। मिसलेनियस में क्या होगा कि जो भी ancient history के मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य होंगे या कोई भी ऐसी जानकारी होगी तो मैं आपको तुरंत अपडेट करा दूंगा वहां पे, ठीक है, याद रखिएगा, तुरंत अपडेट करा दूंगा। और सर इसमें क्या होगा, और सर इसमें जब हम लोग एक टॉपिक को खत्म कर लेंगे, फिनिश कर लेंगे, देन उस टॉपिक के फिर एमसीक्यूज भी मैं आपको कराऊंगा, ठीक है, उस टॉपिक के आपको एमसीक्यूज क्वेश्चंस भी होंगे जो एग्जाम्स में पूछे गए हैं, ठीक है, याद रखिएगा। मध्यकालीन भारत में आ जाओ। मध्यकालीन भारत में क्या-क्या पढ़ेंगे, तो सबसे पहले मध्यकालीन भारत में हम लोग पढ़ेंगे अरबों का आक्रमण, अरबों का आक्रमण, इसके बाद सेकंड नंबर पे हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे तुर्कों का आक्रमण, तुर्कों का, तुर्कों का आक्रमण। इसके बाद हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे मेरे भाई, याद रखना, सीधे दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत। दिल्ली सल्तनत में एक एक पॉइंट मैं आपको कराऊंगा, पूरा बताऊंगा, यहाँ पे सारी चीजें कराऊंगा, ठीक है। नंबर फोर में हम लोग यहाँ पे करेंगे मुगल साम्राज्य, मुगल, मुगलों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। और नंबर फाइव में यहां पे हम लोग पढ़ेंगे विविध, विविध का मतलब मिसलेनियस हो जाएगा यहाँ पे, वो करेंगे, ठीक है, क्वेश्चंस करेंगे। तो मध्यकालीन भारत में तो हमें खाली इतने ही चैप्टर पढ़ने हैं, इसी में आपका सब कुछ क्या होगा, क्लियर हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है मेरे भाई। चलिए आधुनिक भारत में हम लोग पढ़ेंगे तो याद रखना सबसे पहले आधुनिक भारत जो स्टार्ट करेंगे हम लोग, और इसी में मुगलों का पतन भी पढ़ लेंगे हम लोग मेडुअल में, ठीक है। आधुनिक भारत में सबसे पहले पढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे यूरोपीय, यूरोपीय कंपनी का आगमन, यूरोपीय कंपनी का आगमन, यूरोपीय कंपनी का आगमन, ठीक है, नंबर फर्स्ट में। सेकंड में हम लोग यहां पढ़ेंगे कि बंगाल में अंग्रेजी, बंगाल में अंग्रेजी शक्ति का उदय, अंग्रेजी शक्ति का उदय, ठीक है, याद रखिएगा। नंबर थर्ड में पढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे कि <clears throat> नंबर थर्ड में पढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे सिख स्टेट पढ़ेंगे, सिख राज्य पढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे। और नंबर फोर में हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे मेरे प्यारे साथियों, याद रखिएगा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। इसी में हम लोग, इसी में हम लोग बंगाल के नवाब भी पढ़ लेंगे, ठीक है। और मिसलेनियस में अवध के नवाब वगैरह ये सारी चीजें करा दूंगा, ठीक है। नंबर फाइव में हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे governor general and viceroy, and viceroy, governor general and viceroy, ये नंबर फाइव में हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है, याद रखिएगा। नंबर सिक्स, छठे नंबर की अगर मैं बात करूं मैं आपसे, नंबर पांच में क्या गवर्नर जनरल वायसराय ये हो गया। और छठे नंबर की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पे हम लोग क्या पढ़ेंगे प्यारे साथियों, याद रखिएगा कि स्वतंत्रता आंदोलन, स्वतंत्रता आंदोलन, ठीक है, क्या पढ़ेंगे, स्वतंत्रता आंदोलन पढ़ेंगे, इसको याद रखिएगा।
या आप ऐसे लिख सकते हो उसको, है ना, छठे नंबर पॉइंट को आप ऐसे भी लिख सकते हैं हम लोग यहाँ पे कि भारतीय, भारतीय राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन, आप ऐसे भी इसको कर सकते हैं, ये सिलेबस में रहता है आपके, ठीक है, याद रखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन, ठीक है, याद रखिएगा। सातवें नंबर पे हम इसी में पढ़ेंगे modern history में ही, सेवन पॉइंट में, भारतीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पढ़ेंगे। नंबर एट में हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, याद रखिएगा नंबर सेवन में तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जाएगा और नंबर आठ में जो हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे, याद रखिएगा, भारत में समाचार पत्र, समाचार पत्र, ठीक है। और नंबर नाइन में हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे मिसलेनियस यानी विविध, मिसलेनियस यानी विविध। विविध में तो आपका कह लो कि सर कुछ जो कुछ छूटा है ना वो इसमें आ जाएगा। ये जो मेन मेन टॉपिक मैंने यहां से लिखे हैं ना, यहां से प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। अवध के नवाब वगैरह, हैदराबाद, ये सारे स्टेट में आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है, ये सारे चीज मैं आपको कराऊंगा। तो एक बार सिलेबस को चेक कर लो आप लोग सभी लोग। इतनी अपनी जर्नी रहेगी मेरे भाई, है ना, इतनी अपनी क्या रहेगी, जर्नी रहेगी। एक बार सिलेबस चेक कर लो, ठीक है। और एक और इसमें हम लोग पढ़ लेंगे जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। एक टेन पॉइंट यहाँ पे लिख देता हूं जो हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे, वो पढ़ेंगे कि धार्मिक, धार्मिक एवं सामाजिक आंदोलन, सामाजिक, सामाजिक आंदोलन, ये दस चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे किसमें, इतिहास में। ये दस चैप्टर हम लोग किसमें पढ़ेंगे, तो ये दस चैप्टर हम लोग इतिहास में पढ़ने वाले हैं। तो ये पूरा आपका सिलेबस रहेगा और इसी के अकॉर्डिंग हम लोग पढ़ेंगे, इसी के अकॉर्डिंग हम लोग सारे काम यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। तो इसको एक बार जल्दी से लिख लीजिए और कॉपी बना लीजिएगा भैया, है ना, कॉपी ले लीजिएगा, फिर ये मत कहिएगा कि सर नोट नहीं कर पाए, क्योंकि एक अच्छा मौका है, स्टार्टिंग से आपको पढ़ने का मौका मिल रहा है, तो स्टार्टिंग से आप चीज़ों को पढ़ लीजिए भाई, ठीक है। चलिए, बहुत बढ़िया, नोट हुआ, नोट कर लो भाई जल्दी से। चलिए तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं ancient history से स्टार्ट करेंगे, प्राचीन भारत से, ठीक है। आ जाओ यहाँ पे, प्राचीन इतिहास, प्राचीन इतिहास चैप्टर फर्स्ट डाल लो यहाँ पे, पहला चैप्टर डाल लो, प्राचीन इतिहास, प्राचीन इतिहास जानने के, के स्रोत, प्राचीन इतिहास जानने के स्रोत, ठीक है। ये पहला चैप्टर है और मैं ऐसे ही लिखूंगा ताकि आप अपने नोट्स को बना सकें, है ना, कोई दिक्कत समस्या ना हो, ठीक है मेरे भाई। चलिए पूरा ध्यान लगाइए यहाँ पढ़ाई पे आप लोग सब लोग, ठीक है। प्राचीन इतिहास जानने के स्रोत, प्राचीन, प्राचीन इतिहास जानने के स्रोत या प्राचीन इतिहास की जानकारी, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए वैसे तो अगर मैं बात करूं तो इसके भाई दो स्रोत हैं, इसके दो स्रोत हैं, ठीक है, इसके दो स्रोत हैं। एक आपका मेरे भाई धार्मिक स्रोत है, धार्मिक स्रोत है, याद रखिएगा, एक आपका धार्मिक स्रोत है और दूसरा आपका है पुरातात्विक स्रोत, पुरातात्विक स्रोत। एक आपका धार्मिक स्रोत हो गया, दूसरा आपका पुरातात्विक स्रोत हो गया, ठीक है। एक धार्मिक स्रोत और एक पुरातात्विक स्रोत आपका, या धार्मिक की जगह इसको साहित्यिक स्रोत लिख सकते हैं हम लोग यहाँ पे, साहित्यिक, साहित्यिक स्रोत लिख लो, ये ज्यादा बेटर रहेगा, है ना, साहित्यिक स्रोत, साहित्यिक स्रोत और पुरातात्विक स्रोत। बिल्कुल बेसिक से है, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से बढ़िया तरीके से इसको हम लोग कवर करेंगे, ठीक है, और बड़ा मजा आएगा भाई पढ़ने में आगे इतिहास। चलिए साहित्यिक स्रोत जो है मेरे प्यारे साथियों, जो साहित्यिक स्रोत हैं, याद रखिएगा, इनको हम दो भागों में डिवाइड करेंगे। पहला करेंगे हम लोग यहां पे धार्मिक, एक आपका धार्मिक स्रोत होगा, याद रखिएगा, एक आपका क्या होगा, धार्मिक स्रोत होगा, एक आपका धार्मिक स्रोत होगा, और दूसरा आपका होगा गैर धार्मिक स्रोत, गैर धार्मिक स्रोत। एक आपका धार्मिक स्रोत होगा और दूसरा आपका होगा गैर धार्मिक स्रोत। क्या होगा मेरे भाई, गैर धार्मिक स्रोत। ठीक है, याद रखिएगा। देखो यहां पे जो आपका धार्मिक स्रोत है इसके फिर से दो भाग होंगे। एक में आएगा आपका ब्राह्मण ग्रंथ, ब्राह्मण ग्रंथ, दूसरा आएगा आपके सामने गैर ब्राह्मण ग्रंथ। एक आपके सामने आएगा ब्राह्मण ग्रंथ, दूसरा आपके सामने आएगा गैर ब्राह्मण ग्रंथ। ठीक है, याद रखिएगा। ठीक है, देखो पुरातात्विक स्रोत में आपका क्या क्या आएगा, तो याद रखिएगा इसमें जो आपके लिए आएगा मेरे प्यारे साथियों वो आएगा अभिलेख, अभिलेख, सिक्के, अभिलेख, सिक्के, याद रखिएगा, स्मारक, स्मारक, मूर्तियां, मूर्तियां, ये सारी चीजें आपकी पुरातात्विक स्रोत में आएंगी। ये सारी चीजें आपकी किसमें आएंगी, पुरातात्विक स्रोत में आएंगी। ठीक है, गुफा, ठीक है, और आदि, ये आपकी पुरातात्विक स्रोत में आती है। ठीक है, याद रखिएगा। और अगर मैं बात करूं ब्राह्मण ग्रंथ, तो मेरे भाई ब्राह्मण ग्रंथ कौन कौन से हैं, तो याद रखिएगा ब्राह्मण ग्रंथ के बारे में देखो यहां पे अगर मैं बात करता हूं ब्राह्मण ग्रंथ कौन कौन से, तो ब्राह्मण ग्रंथ आपके हो गए वेद, याद रखिएगा ब्राह्मण ग्रंथ आपके कौन से हो गए, वेद हो गए, वेद, पुराण, आणक्य, आणक्य होता है रहस्यमय ज्ञान जो जंगलों में प्राप्त किया जाता है, आणक्य, उपनिषद, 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 ठीक है, उपनिषद, उपनिषद, ठीक है, याद रखिएगा उपनिषद। और महाभारत, महाभारत और रामायण, रामायण, ये सारे के सारे क्या हो गए आपके ब्राह्मण ग्रंथ हो गए। गैर ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा है? तो याद रखिएगा जो गैर ब्राह्मण ग्रंथ है आपका ये कौन सा होगा? तो ये आपके सामने हो जाएगा जो जैन ग्रंथ है, जैन ग्रंथ और बौद्ध ग्रंथ और आपके बौद्ध ग्रंथ, ये जितने भी ग्रंथ हैं आपके ये गैर ब्राह्मण ग्रंथ हो जाएंगे, ठीक है। ये क्या हो जाएंगे? गैर ब्राह्मण ग्रंथ यहां पर हो जाएंगे, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है मेरे भाई। चलो लिखो फटाफट जल्दी से इसको भी। हो गया भाई, नोट डाउन करो एक बार जल्दी से। देखो अब यहां पे आओ मेरे प्यारे साथियों, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे ब्राह्मण ग्रंथ की बात करेंगे, ठीक है। तो हेडिंग लिखो यहाँ पे आप लोग कि ब्राह्मण ग्रंथ, और ब्राह्मण ग्रंथ में ही आप पहला पॉइंट लिखेंगे यहाँ पे वेद। क्या लिखेंगे आप यहाँ पे? वेद, ठीक है, याद रखिएगा मेरे भाई, याद रखिएगा कि वेदों की, वेदों की संख्या, वेदों की संख्या चार है, ठीक है। कौन कौन सा है तो याद रखिएगा, एक आपका ऋग्वेद है, ऋग्वेद, दूसरा आपका है मेरे भाई सामवेद, तीसरा आपका यजुर्वेद, यजुर्वेद, और चौथा आपका अथर्ववेद, अथर्ववेद। वेदों की संख्या क्या है? चार है। यजुर्वेद, वेदों की संख्या क्या है? चार है, याद रखिएगा। ठीक है, यहां पे लिख लो आप लोग कि वेदों, वेदों के संकलनकर्ता, संकलनकर्ता वेद व्यास को माना जाता है। वेद व्यास, महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास को माना जाता है, माना जाता है, माना जाता है। वेदों के संकलनकर्ता महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास को माना जाता है, वेद व्यास को माना जाता है। ठीक है, लिखिए। ठीक है, अब हेडिंग लिखो आणक्य। आणक्य क्या होता है मेरे भाई, याद रखिएगा, ये जो आणक्य होता है ये रहस्यमय जंगलों, जंगलों में, जंगलों में रहकर, रहकर रहस्यमयी, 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 याद रखिएगा, जंगलों में रहकर रहस्यमयी ज्ञान प्राप्त करना, ज्ञान प्राप्त करना की प्रक्रिया को, प्रक्रिया को आणक्य कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे भाई? आणक्य कहते हैं। क्लियर है? जंगलों में रहकर रहस्यमय ज्ञान प्राप्त करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? आणक्य कहते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। अरे भाई जंगलों में पढ़ा जाता है इसलिए इसको आणक्य कहा गया है, जंगलों में पढ़ा जाता है ये। ठीक है, तुम लोग भी निकल जाओ हिमालय की चोटी में, बढ़िया रहस्यमय ज्ञान प्राप्त करके आओ। ज्ञान की प्राप्ति ऐसे थोड़ी ना हो जाती है, बहुत कुछ त्यागना पड़ता है, बहुत कुछ त्यागना पड़ता है। जिसके अंदर त्याग की भावना है ना, वो इस पूरे जीवन में खुश रहेगा। त्याग मतलब ऐसा त्याग नहीं कि पूरा त्याग, त्याग का मतलब होता है कि उन चीजों से दूर रहना जो हमारे लक्ष्य से भटकाती हो। वो सारी चीजें आपकी दुश्मन है जो आपको आपके लक्ष्य से भटका रही हैं। <clears throat> ऐसे में या तो उनको आप छोड़ दो या तो फिर अपने लक्ष्य को छोड़ दो। जंगलों में पढ़े जाने वाले या जंगलों में लिए जाने वाले ज्ञान के कारण ही इसको आरण्यक कहा गया है। इसकी संख्या, इनकी संख्या, इनकी संख्या कुल सात है। इनकी संख्या कुल कितनी है? सात है। ये भी सात ही उपलब्ध हुए हैं, ठीक है। तो इनकी संख्या क्या है? कुल सात है, ठीक है। एक लिखो उपनिषद, उपनिषद आगे बहुत काम आएगा ये, याद रखना। उपनिषद होता है मेरे भाई कि गुरु के समीप, गुरु के समीप बैठकर, बैठकर ज्ञान लेना, ज्ञान लेना उपनिषद कहलाता है, उपनिषद कहलाता है, उपनिषद कहलाता है। गुरु के समीप बैठकर ज्ञान लेना क्या कहलाता है? उपनिषद कहलाता है, ठीक है, याद रखिएगा। आपको पता है भारत का राष्ट्रीय वाक्य सत्यमेव जयते अथर्ववेद के उपनिषद मुंडको उपनिषद से लिया गया है, आप लोग जानते होंगे, ठीक है। लिखेंगे इनकी कुल संख्या, इनकी कुल संख्या कितनी है? सात है। इनकी कुल संख्या है एक सौ आठ। कितनी है मेरे भाई? एक सौ आठ। इनकी कुल संख्या कितनी है तो याद रखिएगा इनकी कुल संख्या है एक सौ आठ। क्लियर है? इनकी कुल संख्या कितनी तो याद रखिएगा एक सौ आठ इनकी कुल संख्या है, ठीक है मेरे भाई, याद रखिएगा। इनकी कुल संख्या कितनी है तो इनकी कुल संख्या है एक सौ आठ उपनिषद की। लिखो भाई, हो गया, वेरी गुड। अब आओ वेदांग को समझते हैं, ठीक है। वेदांग, वेदांग ये पूछा जाता है, वेदांग मेरे भाई काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार आया है। लिखेंगे इनकी संख्या, इनकी संख्या छह है। कितने मेरे भाई? छह है। वेदांग की संख्या कितनी है? तो याद रखिएगा छह वेदांगों की संख्या है। पहला कौन सा है याद रखना? शिक्षा। पहला आपके सामने शिक्षा, दूसरा आपके सामने कल्प, तीसरा आपके सामने व्याकरण, चौथा आपके सामने निरुक्त, निरुक्त, चौथा आपके सामने कौन सा हो जाएगा? निरुक्त। पांचवा आपके सामने होगा ज्योतिष, ज्योतिष आपके सामने ये पांचवा हो जाएगा। और छठा आपके सामने यहां पे जो होगा वो होगा छंद, छंद। ये आपके वेदांग हैं जो कई बार आपके एग्जाम में पूछे भी गए, लगातार ऐसे ही पूछ लेता वो, ठीक है, इसको याद रखिएगा। क्लियर है? बहुत बढ़िया। ठीक, लिखिए यहां पे पुराण, पुराण, तो पुराणों की संख्या कितनी? तो आप कहेंगे सर पुराणों की संख्या अठारह है। कितने पुराण है मेरे भाई? तो आप कहेंगे सर अठारह पुराण है। कितने हैं? अठारह पुराण है, ठीक है, याद रखिएगा। बहुत बढ़िया, ठीक है। और बात करें हम लोग यहाँ पे तो याद रखिएगा कि पुराणों के रचयिता लोमहर्ष, लोमहर्ष याद रखिएगा, लोमहर्ष एवं उनके पुत्र हैं, उनके पुत्र ने की है, पुत्र ने की है। पुराणों की रचना लोमहर्ष एवं उनके पुत्र ने की है। पुराणों की रचना लोमहर्ष हर्ष एवं उनके पुत्र ने की है। यहां पे कुछ पुराण लिख देता हूं मैं, तीन पुराण जो आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। पुराण, ठीक है, कुछ पुराणों की संख्या लिख देता हूं यहाँ पे, इससे पुराण और संबंधित वंश, संबंधित वंश। अब जैसे मान के चलो ये कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है, तो जैसे आपके सामने पूछ ले विष्णु पुराण, विष्णु पुराण, तो इस पुराण से कौन सा वंश क्या है, संबंधित है? विष्णु पुराण, तो इस पुराण से कौन सा वंश क्या है, संबंधित है? तो याद रखिएगा इससे आपका मौर्य वंश संबंधित है। कौन सा? मौर्य वंश। ये पूछे गए क्वेश्चन है एग्जाम में मेरे भाई, बना लेना नोट्स बढ़िया तरीके से, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। दूसरा मत्स्य पुराण, मेरे भाई याद रखिएगा जो मत्स्य पुराण है यह सबसे प्राचीन पुराण है, यह सबसे प्राचीन पुराण है, ठीक है, याद रखिएगा। बात करें हम लोग यहाँ पे तो याद रखना आंध्र सातवाहन वंश, और मेरे भाई एक वंश और है जिसका नाम है शुंग वंश, शुंग वंश। ये दो वंश इससे क्या है, संबंधित हैं। ये दो वंश क्या है, इससे संबंधित, एक आंध्र सात आंध्र सातवाहन वंश और शुंग वंश, ठीक है, याद रखिएगा। तीसरे नंबर पे लिखो वायु पुराण, वायु पुराण, वायु पुराण, ठीक है। तो वायु पुराण के बारे में हम लोग बात करें यहाँ पे तो याद रखिए ये आपका गुप्त वंश से संबंधित है, गुप्त वंश, ये आपका गुप्त वंश से संबंधित है। वायु पुराण आपका किससे संबंधित है मेरे भाई? तो गुप्त वंश से संबंधित है, गुप्त वंश से, ठीक है। लिखिए फटाफट, लिखो भाई। ये ऐसी चीजें हैं छोटी छोटी हैं कि आपके एग्जाम में आती हैं, फिर आप गलत कर देते हो इसको, तो इसीलिए इन चीज़ों को क्या है थोड़ा सा याद रखना जरूरी है। देखो जो लोग अभी नए जुड़े हैं वो देख लो एक बार। इतिहास से मैंने बताया यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत बता दिया इसमें, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दी हैं, ठीक है। हाँ, ये सारी चीज़ें आपके सामने यहाँ पर आ गई हैं, कोई दिक्कत समस्या नहीं है।
लिख लो फटाफट भाई। अब यहां पे आप आ जाओ मेरे भाई महाकाव्य में, ठीक है, याद रखिएगा महाकाव्य, ठीक है, महाकाव्य, महाकाव्य। अब यहाँ पे महाकाव्य आ जाएंगे तो दो महाकाव्य हैं आपके, ठीक है, कौन से? दो हैं, दो हैं। तो आप कहेंगे सर दो कौन कौन से हैं, तो आप कहेंगे सर एक है रामायण और दूसरा है महाभारत। महाभारत। रामायण की रचना किसने की है? महर्षि वाल्मीकि ने की है, याद रखिएगा, महर्षि वाल्मीकि। महर्षि वाल्मीकि ने क्या की है? इसकी रचना की है, ठीक है, याद रखिएगा, महर्षि वाल्मीकि ने। महर्षि वाल्मीकि द्वारा क्या की गई? इनकी रचना की गई, ठीक है, याद रखिएगा। महाभारत महर्षि वेदव्यास, महर्षि वेदव्यास द्वारा महाभारत की रचना की गई है, ठीक है, महर्षि वेदव्यास द्वारा महाभारत की रचना की गई है, ठीक है, याद रखिएगा। क्लियर है मेरे भाई? ओके, बहुत बढ़िया। अब यहां पे हम लोग बात करेंगे मेरे भाई, यहां पे आप मेरी बात सुनिएगा अच्छी तरीके से। हम्म, यहीं पे अगर हम लोग बात करें तो याद रखिएगा बौद्ध साहित्य के बारे में अगर हम लोग बात करें, बौद्ध साहित्य, तो बौद्ध साहित्य के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं तो याद रखिएगा त्रिपिटक, त्रिपिटक ग्रंथ जो है आपका ये बौद्ध साहित्य ग्रंथ आता है, ठीक है। और इनकी जो भाषा थी, लैंग्वेज थी, वो कौन सी थी? तो आप कहेंगे सर पाली भाषा थी, पाली भाषा का प्रयोग करते थे। वहीं जैन साहित्य की अगर मैं बात करूं तो याद रखिएगा इनकी भाषा जो इस्तेमाल होती थी वो होती थी आगम, आगम, ठीक है, सॉरी प्राकृत भाषा, या अर्धमागधी कह दो, ये होती थी, ठीक है। और उनका जो ग्रंथ था वो था आगम। ग्रंथ था, उस ग्रंथ का क्या नाम था? आगम था, ठीक है, याद रखिएगा। बिल्कुल जैन साहित्य को आगम कहा जाता है, बिल्कुल सही बात है, कोई दिक्कत समस्या नहीं है इसमें, ठीक है, याद रखिएगा। ठीक है भाई, चलिए यहां पे हम लोग एक और देखेंगे, ठीक है। ये तो आपका बौद्ध साहित्य हो गया, जैन साहित्य हो गया, लौकिक साहित्य एक बार देख लो। लौकिक साहित्य, लौकिक साहित्य, लौकिक साहित्य मतलब गैर धार्मिक साहित्य, गैर धार्मिक साहित्य। तो गैर धार्मिक साहित्य के बारे में एक जान लो थोड़ा सा यहाँ पे, इसके बारे में ये देखो। सबसे पहले तो आप अर्थशास्त्र लिखेंगे यहाँ पे, अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र कौटिल्य द्वारा रचित है अर्थशास्त्र, ठीक है, याद रखिएगा, विष्णुगुप्त कौटिल्य द्वारा। राज तरंगणी, राज तरंगणी, राज तरंगणी, ठीक है, इसमें कश्मीर के इतिहास के बारे में बताया गया है, ये कश्मीर के इतिहास के बारे में बताया गया इसमें, और इसको कल्हण द्वारा रचित है, ये कल्हण द्वारा रचित पुस्तक है। और अर्थशास्त्र याद रखिएगा ये राजनैतिक चीजों से है, राजनैतिक पुस्तक है ये, और इसके रचयिता है कौटिल्य, कौटिल्य, कौटिल्य या विष्णुगुप्त, ठीक है, कौटिल्य या विष्णुगुप्त, ठीक है, याद रखिएगा। ठीक है भाई, चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है, इसको अच्छी तरीके से आप लोग याद रखिएगा। चलो तो देखो ये था पूरा आपका बेसिक पॉइंट, ठीक है, जानने के स्रोत जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थे वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिए। देखो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट था वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया कैसे क्या करना है आपको, आप आराम से नोट्स बना सकते हो, बढ़िया तरीके से इसको लिख सकते हो। ये बिल्कुल बेसिक, ये पहले देखो सिलेबस जरूर याद रखना, क्योंकि सिलेबस के अकॉर्डिंग ही मैं सारी चीजें यहाँ पे आपको कराऊंगा। और जो मैंने विविध लिखा हुआ है ना, तो इस विविध में बहुत चीजें आपकी आ जाएंगी, जो आप बोलोगे कि सर ऐसे ऐसे है, वो भी चीजें यहाँ पे आपके सामने आ जाएंगी, ठीक है।
इसके बाद में हम बात करेंगे यहाँ पे तो जानकारी स्रोत है, चूंकि मैंने आपको बता दिए सारे के सारे यहाँ पे उपनिषद, पुराण, जो इंपॉर्टेंट है, जो आपके एग्जाम में आने योग्य है, वो सारी चीजें मैंने आपको यहाँ पे बता दी है, ठीक है। चलिए तो प्यारे साथियों याद रखिएगा कि ये आपके प्राचीन भारत के जानने के स्रोत थे जो मैंने आपको बताए। अभी इसमें अभिलेख वगैरह रह गए हैं, सिक्के वगैरह रह गए हैं, लेकिन उसको भी हम लोग कंप्लीट करेंगे। ऐसा नहीं कि आपको कंप्लीट टॉपिक नहीं, ये बिल्कुल कंप्लीट हो गया। मतलब ये कह लो कि एक एग्जाम में जिस प्रकार से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो वो चीजें मैंने आपको यहां पे करा दी हैं। अगर आपने इतना पढ़ लिया तो आप कोई भी क्वेश्चंस होगा आप उसे कर देंगे, आसानी से कर देंगे, ठीक है। तो उसकी हमें कोई भी दिक्कत समस्या नहीं रहेगी। बाकी क्लास कैसी लगी आप सभी लोगों को एक बार मुझे बताइएगा, कमेंट करके बताइएगा क्लास आपको कैसी लगी, ठीक है। और इसी क्रम में हम लोग आगे बढ़ेंगे और आगे भी हम लोग बहुत ही बेहतरीन तरीके से टॉपिक यहाँ कंप्लीट करेंगे, तो आप इसको देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा बढ़िया तरीके से, और कमेंट सेक्शन में एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा क्लास आपको कैसी लगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, bye bye, take care.